जी केव 7 आज के लेक्चर का अगास करते हैं प्रीवेस लेक्चर में हमने चैप्टर 4 कम्प्लीट किया था जो रिलेट करता था चीफ एग्जेक्टिव एंड अधर आफिसर्स से तो उसमें हमने अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं चैप्टर 5 अगर हम अनेलेसिस करें तो एक कंपनी से रिलेटेड जो मेजर स्टेक होल्डर्स होता है वो मेजर स्टेक होल्डर्स में शामिल है सबसे पहले शेयर होल्डर्स शेयर होल्डर्स के बाद मैनेजमेंट और फिर ऐसे लोग जो शेयर होल्डर्स तो नहीं लेकिन उन्होंने कंपनी में इन्वेस्टमेंट की हुई है ये कौन लोग हैं जो शेयर होल्डर्स तो नहीं लेकिन कंपनी में इन्वेस्टमेंट की हुई है ये वो लोग हैं जिनो पर फाद जो क्रेडिटर्स है इन से रिलेटिटर्स है चैप्टर फाइटर्स जो मेनेजमेंट से रिलेटिटर्स है चैप्टर three or four creditors related chapter seven और जो हमारा chapter five और nine है यह relate करता है shareholder से five six और nine यह shareholder से तो बताने का मकसद ही है कि हमारे इस labels के अंदर उस ने तीनों party से related legal requirements को cover किया है यानि shareholder से related भी creditors के हवाले से भी और management के हवाले से भी management के हवाले से हम तकरीबन सारी discussion कर चुके हैं स्वाए एक concept है disclosure of interest का वो हमने बाद में एक लादा से chapter है उसमें study करेंगे disclosure of interest का वो management से relate करता है वरना management के हवाले से discussion हमारी complete हो चुकी है अब जो हम discussion start करने जा रहे हैं वो है shareholder के हवाले से कि shareholder कौन है और इन से related law क्या कहता है सबसे पहरे तो ये जहें में रखिए कि shareholders वो लोग हैं जिन्होंने company में investment की जिन्होंने company को incorporate करवाया register करवाया और company को चलाने के लिए उसमें अपना पैसे डाले वो हैं company के shareholder असल में ये company के owners होते हैं company के डिरेक्टर चीफ एग्जेक्टिव company के अनर नहीं है company को चला तो रहे हैं लेकिन वो चला रहे हैं shareholders के भी हाफ पे जो असल में अनर है company के वह कौन है वो shareholders है तो shareholders कहानी शुरू कहां से होती है तरतीव से चल दे हैं सबसे पहले promoters आपको याद हो का हमने start में chapter 1 और 2 में पढ़ा था कुछ promoters company setup करने के बारे में सोचते हैं फिर memorandum और articles prepare करते हैं रिजिस्टरार के पास subscribe करते हैं उसको registrar के पास जाते हैं registrar उनको register कर देता है जब company बन जाए तो ये जो subscribers होते हैं ये क्या कहलाते हैं members of the company members of the company और इसके बाद company register होने के बाद जहरे company register तो होगी इसका मतलब है legal उसकी existence हा गई लेकिन company को चलाने के लिए कुछ पैसे भी तो चाहिए तो इसका मतलब ये हुआ कि चलाने के लिए उसका register करवा देना काफी नहीं है बलके उसके लिए कुछ पैसों की भी जरूरत पड़ेगी इससे पहले हमने चैप्टर जो बन टू था उसमें registration की है तक discussion की थे अगर आपको याद हो उसके आगे वह शेयर कैपिटल वगारा कैसे रेज किया जाएगा shareholders के बारे में इसके नहीं की थी ऐसी है ना अब हम shareholders के बारे में discussion करने जा रहे हैं जहन में रखेगा इस chapter के start पे हम किस point पे हैं हम इस point पे है कि हमारी company incorporate हो चुकी है लेकिन इसको चलाने के लिए पैसों की जरूरत है और वह पैसे अभी तक नहीं है तो अब जाहिर है common sense की इसकी बात है मैं आप से पूछे हूँ अब पैसे किसने इंवेस्ट करने है का अपनी में definitely वह members नहीं है क्योंकि अभी चूंके shares issue नहीं हुए हम उन्हें share holder नहीं कहेंगे हम उन्हें तो members कैसे पैसे invest कर इसका बकाईदा एक तरीका का रहा है ऐसा नहीं है कि जैसे विजनिस में उसने जाके रख़ए उदर दराज में पैसे रख़ए यह जी पैसे होगया और का पैसा बिजनिस में इन्वेस्ट होगया और वापीश लेके जाना है तो दराज में से बिजनिस के दराज में से पैसे निकाले और घर ले गया कि जी ये हमारे आज का प्रॉफिट हा मैं घर ले गया सूल प्रोपरटर्शिप में तो ऐसे चलता है लेकिन कंपनी फार्म और बिजनिस में ऐसे नहीं चलता बलके अगर एक रॉपिया भी बिजनिस में इन्वेस्ट करना है उसके लिए बकाइदा लाने रेगुलेशन दी हुए किस तरीके से इन्वेस्ट होगा और अगर एक रॉपिया भी बिजनिस निकालना है तो उसके बारे में भी लाने रेगुलेशन दी है कि किस तरीके से distribution होगी shareholders को आज के lecture में हम यही concern start करने जा रहे हैं कि अगर business में पैसे invest करने हैं members ने shareholders ने तो उसका तरीका कार क्या है लेकिन वो हमें 40 तोर पे procedure बताने से पहले कहता है आप कुछ terms को समझ लो कुछ legal terms है इनको ताके जब हम procedure discuss कर रहे हो न है आपको understanding में प्राबलम ना हो हमने का ठीक है यार रहे जितनी भी terms हम discuss कर रहे होंगं यह shareholders के होगी यह management के हवाले से नहीं होगी यह creditors के हवाले से नहीं होगी किसके हवाले से होगी shareholders के हवाले सबसे पहले वो कहता है यह जो बिजनिस में लोग, बिजनिस में पैसे आते हैं, यह कहां से आता, sources of finance, यह हो सकते हैं, एक shareholder पैसे invest करें बिजनिस में, और दूसरा lenders, creditors invest करें, दोनों के लिए हम word investment ही यूज करते हैं, word investment is equal to share capital plus loan, word investment में याद रखिएगा, यह आगे चलके concept यूज करना है मैंने, लफज investment में, shares भी आ जाते हैं, अगर आप किसी company के shares खरीदें, तो भी आप legally कह सकते हैं, मैंने इस company में investment की है, और अगर आप किसी company को धार दें, तो भी आप कह सकते हैं, मैंने इसमें investment की है, तो जो sources of finance है, यानि company पैसे इकठे करेगी, वो एक तो share capital के जरीए पैसे इकठ आते हैं, bank loan, अच्छा ये loan वैसे normally सबसे ज्यादा bank से लिया जाता है, लेकिन bank के लावा कुछ और लोग जैसे directors या majority shareholder से भी loan लिया जा सकता है, लोग लिया जा सकता है, दोनों में से ना debenture और loan में से, company के लिए बेहतर सस्ती option क्या पढ़ती है भला, bank loan, इसलिए कि जब कभी आप general public से पैसे कठे करेंगे ना, regulator हरकत में आ जाएगा, regulator कहेगा कहीं आप general public से कोई fraud तो नहीं कर रहें, कहीं आप general public से पैसे कठे करके भाग तो नहीं जाएंगे, वो कहता है, मेरी strict requirements हैं, पहले वो पूरी करो, फिर general public से पैसे तुम्हें लेने दूंगा वरना नही तो debentures issue करने होना, इसके उपर strict requirements हैं, इवन अगर share capital भी issue करते हैं, शेर भी आपको पता है, बाद को जनरल पबली को issue होते हैं, इसके लिए बेंक लोन के लिए, या डिरेक्टर से लोन हास्वे करना के लिए, ज्यादा requirements, क्योंकि इसमें general public का पैसा involved नहीं है, बाराल in short, sources of finance में दो बड़े sources हैं, जिन से company पैसे कठे कर सकती है, एक है share capital, एक है loan, loan की आगे दो further types है, बैंक से भी लोन ले सकते हैं, उसे bank loan कहते हैं, general public से भी लोन ले सकते हैं, उसे debentures कहते हैं, हम इस chapter में सिरफ और share capital को discuss करेंगे, debentures और loan को इस chapter में discuss नहीं करेंगे, ये sources of finance हमा बारे discuss होंगे, next chapter में, जो गालिमन, mortgage and charges को नहीं सा chapter 7 है, 7 chapter 7, इनके बारे में discussion हमारी होगी, chapter number 7, इस chapter 5 में किस चीज़ के बारे में, share capital के बारे में, ठीक है, लेकिन याद रखिएगा, shareholder से related दो चीज़े हैं, एक पैसे company को दिये, यानि share capital, दूसरा पैसे company से लिए, यान dividend, जो profit का इसा है, ये chapter, सिरफ share capital को discuss करेगा, यानि जब shareholder company को पैसे दे रहा है, जब company से पैसे लेने की बारी आएगी, वो concept लादा है, वो है distribution of profit, वो देखे कौन सा chapter है, chapter 9, chapter 9, chapter 9, तो देखे हैं, chapter कैसे एक दूसरे से integrated है, मिलते चलते हैं, अब हम आते हैं, वापी से chapter कि दो, कहता है भाई, shareholders के बारे में जानने से पहले आप ये तो समझ ले, shares क्या होते है, share capital क्या होता है, ठीक है, shares क्या होते है, share capital क्या होता है, शायद मैंने किसी lecture में पहले ये बताया हुए, आपको share capital है, याद है आपको, जो आपको बताया था, पहले lecture में, पहले chapter है, हाँ जिस तरह एक बड़ी society होती है उसके छोटे-छोटे प्लाट बना दिये जाते हैं और जो एक प्लाट रही ना चाहे उसे तो उसी तरह कंपनी का पुरा share capital होता है उसके छोटे-छोटे-छोटे-छोटे हिसे कर दिये जाते हैं जिन्हें share कहते हैं हर share की अपनी फेस वेले अकाउंटिंग में आपने पढ़ा हुआ है सिर्फ कैपिटल शेर कैपिटल क्या है शेर कैपिटल कहते हैं आप अगर सोल प्रॉपरेटर्शिप या पार्टनेशिप के तोर बिजने शुरू करें ना तो कोई कोई लिमिटेशन नहीं है जब मर्जी बिजनिस में पैसे लेके हैं जब मर्जी पैसे लेके जाएं जितने मर्जी पैसे इंवेस्ट करें जितने मर्जी पैसे निकाले कोई रोक डोक नहीं है किस को सोल प्रॉपरेटर को और पार्टनेशिप लेकिन कमपनी के केस में ला ने का बिजनेंगे यानि इस कंपनी की समझ लीजिए जो नेट वर्थ हमारे ख्याल में हमने 500 मिलियन कैपिटल तक जाना है इस से आगे नहीं दा तो हाला के 500 मिलियन अभी आपने बिजनेस में डाला नहीं है लेकिन आप मैक्सिमम लिमिट रो क्या है कि यह होता है आथलाइज शेर कैपिटल ठीक है यह क्या है यह क्या है मैक्सिमम क्यांट है कि जितना आप शेर कैपिटल बिजनेस में इंग्ट करसकतें अभी और ने tio नहीं issued can be के उपर जोरा मेरा authorized share capital क्या है वो maximum amount of share capital which can be issued और जो which is actually issued उसे issued share capital क्या है issued share capital क्याते है अब एड़ा का बड़ दें भी उसके हमें issued share capital रखते है यह authorized share capital अगर आपको memorandum के elements याद हो clauses याद हो तो memorandum की clauses में एक class थी authorized share capital उसमें हमने सारी discussion की हुई है कि हम start में ही यह बता देते हैं कि maximum इस company का share capital कितना होगा और जो तरीका कार होता है इसको लिखने का memorandum के इंदर वो क्या होता है five million shares of rupees hundred each is equal to five hundred million इसको धिहान से बढ़ने यह वाली लाइन five hundred million shares of rupees hundred each is equal to five hundred million इसे कहते हैं यह जो है hundred is nominal value यह face values को कहते हैं और यह जो five hundred अगर आप authorized number of shares को face value से multiply करेंगे अगर आप इशूर नमबर of shares को face value से multiply करेंगे इशूर शेयर कैपिटल आएगा यह बात समझा रही है ठीक अच्छा एगजैम में वह अक्सर टेस्ट करता है कि आपने percentage of holding किसी बंदे की calculate करनी होती है कि Mr. A के पास कितने percent shares है Mr. B के पास कितने percent shares है क्योंकि आपने देखा कि कुछ concept ऐसे हैं जिन में वह कहता है अगर किसी बंदे के पास कम अज़कम इतने percent share है वो मेरे पास आए बरना और कोई ना आए पढ़ा कभी किस concept में बढ़ा है कि कम इतने percent shares हों तो हमारे पास आए वरना ना है election of directors में क्या percentage थी 10% 10% क्या ये percentage of share holding किसी और concern में भी यूज हुई है और किस परसंटेज ऑफ शेर holding याद किजिए किसी और concern में यूज हुई है एक तो यह हुई ना टैन परसंट डिरेक्टर्स का election कार देना हो ठीक है डिरेक्टर्स बनने के लिए percentage नहीं थी उसमें उसने परसंटेज तरीका कार तो बताया था परसंटेज का जिकर नहीं किया था मैं कर रहा हूं जहां परसंटेज उसने खुद से बताई हो 50% कहीं यूज हुई थे majority of shares majority of shares majority of shares का concert हमने पढ़ा होल्डिंग सब्सेट्री holding सब्सेट्री में पढ़ा था public sector company में पढ़ा था इसका मतलब यह हुआ के law पढ़ते कंपनी law पढ़ते हुए कुछ ऐसे मकामात आते हैं जिनमें हमें percentage of share holding calculate करना होती है जिसमें हमें percentage of share holding calculate करना होती है यह चीज़ मानते हैं अब वो percentage of holding कैसे calculate करना है दो तरीके सुलने दो सही तरीके हैं एक गलत तरीका है एक्जाइम में आपको information ऐसी देगा कि आप गलत तरीके की तरफ जा रहे होंगे सही तरीका क्या यह सुलने किस चीज़ का सही तरीका बता रहा हूं percentage of share holding calculate करना है पहला total number of shares को और जो किसी बंदे के पास shares है इनको divide कर ले जो मेरे पास shares है वो उपर total number of company के शेर नीचे percentage calculate हो जागी यह भी percentage सही है यह number of shares की बेस्पे दूसरा तरीका क्या है कि जो मेरे पास share capital है उसको company के total share capital से साथ divide करते यानि जो मेरे पास share capital वो उपर आजागा जो कमपनी का total share capital हो नीचे आजाएगा percentage calculate होगी यह भी ठीक तरीका जो तरीका ठीक नहीं है वो क्या है कि मेरे पास जो number of shares है उन्हें मैं company के share capital से divide कर दो या जो मेरे पास share capital है उसे मैं company के number of shares से divide कर दो यह गलत तरीका है क्योंकि percentage calculate करने का तरीका है like with like calculation करनी है अगर company के number of shares है तो हम भी number of shares के साथ calculation करेंगे अगर company का share capital है तो हम भी अपना share capital के साथ calculation करेंगे exam में वो आपको कहेगा आपके पास 10,000 shares है और company का share capital है 10,00, और एक share की कीमत है 10,00, बताइए कितने percent share holding है आप कहेंगे 10,000 number of shares divided by 10,00, एक परसेंट जो गलत है हाँ एक लाग या तो company का भी number of shares में convert करके calculation करें या अपना भी share capital में convert करके calculation करें यह बात पहले भी समझाए थे आपको clear हुए बात तो यह जो line है ना इसको exam में वो करीबन हर attempt में टेस्ट करता है पर शोड़ गलती भी करते हैं इसके रिए डाश कर रहा हुए अधर शेयर कैपिटल समझागे क्या है वह maximum अगर एक company का authorized share capital है पचास करोड़ तो कि इसका यह मतलब है कि इसके पास पचास करोड़ लप्या पढ़ावा में करोड़ में है इसका यह मतलब नहीं है इसका authorized का मतलब है यह register करवाई ह इक्षुरी इतने तक क्या capital कठा करने की जाज़त है अभी कठा किया ने है जो इकठा करते हैं हम उसे क्या कहते है एस्वीट शेयर कैपिटल है शेयर कैपिडल में फरक समझा रहे है अब शेयर कैपिटल इशू करने का प्रोसेस क्या यह भी थोड़ी दिर मैं डिस्क्स करता हूँ मैं आपसे लेकिन एक चीज़ जहन में रखिएगा कि जो शेयर कैपिटल इशू किया जाएगा ना वो आथोराइज शेयर कैपिटल के बराबर या उससे कम होगा उससे ज्यादा कभी नहीं हो सकता issued share capital can never exceed authorized share capital यह बात समझा है यह अच्छा authorized share capital तो समझ आ गया कि इसके साथ authorized का लफज क्यों लिखा हुआ है वो यह share capital जो registrar के पास register करवाया हुआ है registrar नहीं हम authority दिया है कि इतना share capital issue कर सकते हैं issued share capital के साथ issued क्यों लिखा हुआ है यह हमने issued कर दिया अब issue करने का process क्या होता है यह सुनने लिए ठीक है sometime याद रखें कुछ companies होती है जो issue करती है प्राइबेट प्राइबेट issue किसे कहते है बला अगर प्राइबेट कंपनी है ना को subscribers ही सारा share capital खरीद लेंगे लेकिन अगर पब्ली कंपनी है तो फिर जनल पब्ली को शेयर issue करना याद है ना प्राइबेट कंपनी और डैफिनेशन में था प्राइबेट कंपनी की डैफिनेशन याद है आपको अगर प्राइबेट कंपनी है तो सारे का सारा share जो है subscribe यूटा लेंगे लेकिन अगर पब्ली कंपनी है और खास तो पर जो लिस्टिड है या लिस्टिड होने जा रही है वो जनल पब्ली को भी इशू कर सकती है तो अब मैं आपके साथ प्रोसीजर शेयर कर रहा हूँ जो के एक कंपनी फालो करती है कब? तब जब उसने जनरल पब्ली को शेयर इशू करने होते है स्टार्ट करें जी स्टेप नंबर वान कमीशन ऐसी सी भी ये कहता है किसी भी कंपनी को कि आप ने गर जनरल पब्ली को शेयर इशू करने है ना तो जनरल पब्ली को complete information होनी चाहिए आप कौन है? क्या काम करते हैं? आप incorporate कब हुए? आपकी कंपनी के बड़े बड़े directors कौन है? ताके लोगों को तसली हो जाए कि वो अपनी सारी उमर की जमा पूंजी जिन हाथों में देने जा रहे हैं वो safe hands है इस purpose के लिए एक document issue किया जाता है जिसे कहते हैं prospectus prospectus बनाती है company कौन सी company? जिसने shares issue करने है जनर पब्ली को ये prospectus बहुत critical document होती है इसी को पढ़के सबने फैसले करने है कि इस company में इंवेस्ट करें के ना करें इस prospectus में company के बारे में information भी होगी और एक application फार्म भी होगा कि मैं आपकी company के इतने shares खरीदना चाता हूँ prospectus पढ़ लिया आप मैं इतने shares खरीदना चाता हूँ ब्राय मेरे बाद ने मुझे share इसू करें company का prospectus conceptually exactly वैसा ही है जैसे किसी college का prospectus आप college में admission लेने के लिए जाते हैं आप अपने केरियर की investment कर रहे हैं ठीक है आप जाते हैं prospectus लेते हैं अग प्रॉस प्रॉस्पेक्टस में college के बारे में information है उसके पास के बारे कब बना क्या क्या प्रॉटीज है क्या achievements है currently teachers कोन है principal कोन है board of governance में कौन कोन लोग शामिल है बगएरा बगएरा ताकि आपको तसलिह हो जाए कि आप जिस जगा पढ़ने के लिए जा रहे हैं वहां पे लोग component team मुझूद है और वहां पे जब मुझे यह बताईए क्लास है उसमें उसमें admission के लिए प्रॉस्पेक्टस इशू किया हंडर्स रोड्स की क्लास है क्या जो प्रॉस्पेक्टस इशू किया जैगा उसके साथ तीन पोस्टि दैसे प्रैक्टिकली दो प्रैक्टिकली थी तीन प्रैक्टि क्टी जो अबल टेशन्स आएं वह जो तदाद है जैसे अंडर्स इसे कमहां भरत कम चांस की यहां पर क्या होता वर्या मिद पहर तो जब application submit करवा देते हैं उसके बाद college क्या करता है देखता है कितनी application आई अगर तो application की तादाद equal या कम हो वो admission देते हैं लेकिन अगर application की तादाद ज्यादा है seat से वो क्या करते हैं वो decision करते है marriage list लगती है कोई भी criteria होता है उसके मताबिक decide करते हैं कि हमने किन किन students को admission देना है और किन को excuse करना है ऐसे ही है excuse करने वालों को कहते है भाईया आप जाए और जिनका admission confirm हो जाओने काते हैं आपके class में बैठें फीज जमाकरवाएं exactly यही system company के case में होता है फरक सिरफ यह है के college prospectus के case में आपको fees admission confirm होने के बाद जमाकरवाणी होती है जबके company के case में आपको shares के पैसे application के साथ जमाकरवाने होते हैं अगर तो application successful हो जाये आपको बदले में shares issue हो जाते है company के अगर application successful ना हो आपको बाद में पैसे वापिस मिल जाते हैं यह इसलिए कहा गया है ताकि serious investors ही application फाईल करें जिनके पास पैसे हैं तो company के केस में company ने क्या करना है सबसे फ़र स्टैप मूम्भर बन प्रॉस्पेक्टस बनाना है स्टैप नम्बर डू इस प्रakat कॉब्लिडिक य का दिया उर पर दें स्टनिंग है उनों इस prod कोपड़ के application file की पैसे कैसा काउंड में आपलीकेशन फाइल करती हो अच्छा यह जो प्छास्स होता наход है जिसमें लोग application झमा करवाते हैं इसे कहते हैं subscription इस प्रोस्रीप्शन को कहते हैं सबस्क्रीप्शन इढ़ी के लोग subscribe कर रहे हैं क्या सबस्क्राइब कर रहे हैं उस कंपनी के शियर फिर इसके बाद कंपनी फैसला करती एक डेडलाइन दे जाती है बाई अठाइस तरीच से पहले-पहले सारी साथ मिलिन की आई है फिर भी सबको फुर आपनी केशन साथ मिलिन की आई है अब सेलेक्शन कीजिए किन को शियर एशु करना है किनको नहीं इसे कहते हैं बैल इन्टिंग करना वैले इसमें यह रूल निहीं होता फरस्ट इन फरस्ट आउट यानि जो पहले आ गया उसका उनको क्या किया जाता है शेयर रिशू कर दिया जाते हैं और जो सक्सेक्शल कंडिडेट्स नहीं होते हैं याद रखे उन्हें पैसे वापिस करना लाजमी होता है आगे चलने से पहले पैसे वापिस करना लाजमी है यहां तक बाद समझ आए अच्छा बाद वकात ऐसा होता ह है अचा सो सीड्स रखी थे असी अप्लीकेशन आई कालेज़ वाले क्या करेंगे असी का अट्मीशन देंगे 60 अप्लीकेशन आई फिर बिनको अट्मीशन देंगे और अगर 6 अप्लीकेशन आई most probably वो उस badge को खतम कर देंगे कैंगे भाई ये तो नुकसान की बात है तो एक minimum उन्होंने नंबर रखा होता है college वालों कि इतना number of students आए ना फिर class start करवाएंगे वरना नहीं करवाएंगे जैसे वो meeting वाले के concern पड़ा था ना minimum number कोरम के जो लोग आएंगे कम अज कम इतने लोग आएंगे तो हम business शुरू करेंगे वरना नहीं शुरू करेंगे वरना नहीं शुरू करेंगे exactly उसी तरह का concern यहां पे भी अपलाई होता है ऐसे ही company ने भी decide किया होता है जी हम share issue करना चाहते हैं क्यों शुरू करना चाहते हैं क्योंके business लाना है business कितने में चलाना है 50 million में अच्छा 40 million अगर इकठा हो गया business ला लोगे चला तो लेंगे थोड़ा लेकिन मुश्किल होगी लेकिन चला लेंगे 20 million इकठा हो जाए फिर नहीं चला सकेंगे कम अच्छा कितने पैसे इकठा होने जरूरी हैं देखे चाहते तो हम यह है कि 50 million इकठा हो share issue करेंगे 50 million के लेकिन 30 million वो amount है कि अगर इतने कठे हो जाए कम अच्छा हम बिजने शुरू कर सकते हैं इससे कम इकठे हुए तो business बे शुरू नहीं कर यह जो 30 की amount है ना इसे हम कहते है minimum subscription चाह कहते हैं नाम से जाहिर है वो come as come amount वो come as come share जो लोगों का subscribe करना जरूरी है ताके हम business शुरू कर सकें यह है minimum subscription और इसी तरह law ने एक relaxation दी हुए companies को जो के public company ने है के general public को share issue करने के लिए listed company होना जरूरी है लेकिन अगर कोई public company अभी listed नहीं है application फाइल की हुई है उसने वो share issue कर सकते है जैसे बास को गाता होता ना सर result नहीं अभी आया मेरा क्या मैं college में admission ले लू गयाते है आजा प्रवीनल admission ले लो उसमें क्या होता है प्रवीन अभी ने ले लिया रजल्ड में पास हो गए ओके चलते जाएं और अगर रजल्ड अच्छा नहीं आया फारग वापिस चले जाएं तो इसी तरह कमपनी पब्ली कमपनी है listed नहीं है उससे stock exchange में application डाली हुई है क्या वँ जानल पब्ली को share issue कर सकती है, prospectus issue कर सकती है येस, provincial जाज़त है उसको लेकिन याद रखें, अगर एक कमपनी ने promise पैक्टतेस issue किया और लोगों ने सब्सक्राइब किया लोगों ने सब्सक्राइब किया तो ये कमपनी असूली तोर पे इस कमपनी को सब्सक्रिप्शन के बाद शेयर्स अलॉट करने चाहिए ना सब्सक्राइबर को नार्मली ये कमपनी शेयर्स अलॉट करेगी कमपनी जो शेयर इशू करते हैं से कहते हैं अलॉटमेंट तो यह कुछ पता चला आपको process कौन सा process share issue करने का process क्या है step number one prospectus मना के इश्यू किया step number two general public ने shares को subscribe किया step number three हमने देखा over subscription है कि under subscription over subscription है तो बैलडिंगी under subscription है तो सब को share issue कर दिया provided minimum subscription under subscription बहुत यह under नहीं है मिनीमम सब्सक्रिप्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् गए और मिनिमम सब्सक्रेप्शन में पूरी हो गए अब क्या करना है जितने आप शेर इशू करेंगे जैसे यह कि इसी साइजम्पल को लेकी चलता हो आपने डिसाइड किया था वन मिलियन शेर इशू करेंगे तो अथराइज शेर कापिटल कितना है एक मेंडर अथराइज Bencause अगर एक मिलियन शेर इशू की है घूँर से सुने एक मिलियन शेर इशू की है तो इ Saturn Casar कीesterol हुआ अब हन्द अ कि और सेर्फ ऑर सेड़ों म् फारख one हंड़ड मिलियन शेर कैब टेल इस्छ ए रिशूश्दर है अगर त्री मिलियन शेर्ट करें तो शेर करें तो अगर त्री मिलियन शेर्ट करें तो यह जो ही नहीं सकता है और नहीं सकता हाँ क्योंकि एशूर शेयर कैपिटल के एकवल या कम होगा अक्सीड करूआने के प्रैक्टिकली हो सकता है लेकि उसके पास जिस्टरार के पास जाके क्योंकि उन्हें कहेंगे मेमरेंडम के आल्टरेशन कर दो और उसमें कौन सी क्लास चेंज करते हैं क्लियर हो गया अच्छा अब रूल यह है कि जितना इस्वर शेयर कैपिटल होता है वो और पेड़ अप शेयर कैपिटल वो दोनों ब्रापर है वरना अब जो पेड़ अप श सब्सक्राइए में को 35 35 साल पहले के इस शेयर कैपिटन आपने वन मिल्यां शेयर ओफ रपीज हंडर इस किया ना तो आपके पास आप्शन है क्या आप चाहें तो सो का सबसारा अभी ले ले चाहें शेयर होडर से चाहें इस सो रपे की इंस्टालमेंट्स कर ले मतलब ले सक और बाद मैं चारुरिशनले इसकी जादत पहले उती अब नहीं अगर आफ 10 रुप्य क शेयर अभी 60 रुप्य और 40 रुप्य बाद में वसूल करने इसको क्या पथार्ट ली पेड़ दोती थी आब नहीं है इसी लिए अब जितनी भी कंपनीज बन रही है कंपनीज़ 2017 के अंडर उन सब का इसूद शेयर कैपिडल और पेड़ाइब शेयर कैपिडल हंड़ाइब परसंट सेम है लेकिन हमें यह कंसर्ट क्यों बढ़ा रहा है प्र परानी कंपनीज है जो पार्टली बेड़ शेयर है और अभी फुली बेड़ पार्टली बेड़ चला पार्टली बेड़ प्यूंकि अभी पैसों की जुरूरत पड़ेगी तो फिर फिली बेड़ करवाएंगे ना तो अब देखें तरटीब क्या बनी अच्टुर एशेयर कैपिल वह जो रिजिस्टर के पास रिजिशन करवाया में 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 इस्यूर शेयर कैपिटल इस पार्ट ओफ आफ और यजर कैपिडल विच एजेद में रखीगा अगर एक्जैम में क्वेस्टन में साइलेंट रहे तो आप हमेशा क्या जम्चन लेंगे फुली पेड़ शेर क्लियर अच्छा बताईए पांच मिलियन शेर्स थे एक मिलियन इशू किया मजीद तीन मिलियन और इशू करना चाहते हैं कर सकते हैं कैसे मेमरेंडम ने आटरेशन कर से करवाने है वन मिलियन शेर्स इशू किये हैं थ्री मिलियन शेर्स मजीद करवाने है तो महां कर सकते हैं मेमरेंडम ने आटरेशन की जरू तो नहीं है ना क्योंकि वो लिमेट से नीचे नीचे कलियर यह डारेक्टर अप्रूव करेंगे डिरेक्टर्स की पाउबर में हमने कही पढ़ा तू इशू शेयर्स पढ़ा लिगा हूः था तू इशू शेयर्स लेकिन जो नहीं लिखा हूः था वो आप सुने डिरेक्टर्स शेयर इशू करता हो सकते है правда लेकिन एक केस में अगर डारेक्टर शेयर इशू करना चाहें तो उन्हें मेंबर्स की अपरॉल की भी जरूत पड़ेगी शाबाश अगर इशू करके आथराइज शेयर कैपिटल से भी ज्यादा इशू करना हूँ कि यानि अगर अगर अगादर केल्स हाइव मिलियन शेयर अथराइज र 9oin शेयर आतुराइज तक य्वंधेमान अगेंट्र इस और हिटेफायर करने ये नियूद 118 म यह खाते हैं और अगर दो टू हंड़र मिलियां शेयर काट विश्यू करना चाहिए फिर अप्रोवल की जुरूआत है क्यों कि आप रोटेशन इस मेमरेंडम का केस है और अप्रेशन इस मेमरेंडम के लिए स्पेशल लेजिलिशन की जुरूट वढ़ती है यह क्लियर हो गया कि आप मेंसे किसी के पास बाइक है किसकी बाइक नहीं हम यूंटेट की नहीं है कि आपकी अपनी मिलकिज़ नहां कर सच में क्या सबूत है एक तो उस्हें न्हींने कि इनकाल करती है अभी देखते हैं मुझे यकीन नियाद भाई के बास सच मुझे का भी है घार भी थी क्या है वारेंट गिर अफ्तारी यह क्या है नहीं नहीं यह बिल्कु ठीक है यह गाड़ी की डिस्क्रिप्शन नंबर लिखा हुआ है इसके अपर भाई का नाम लिखा हुआ है जिससे हमे कौन सी वाली मोटर साइकल है इनकी उसका नंबर लिखा हुआ है एक्जैक्ली उसी तरह जब आप किसी कंपनी के शेयर्स खरीबते हैं आपको शेयर इशू किये जाते हैं लेकिन अच्छा बाई के उपर तो आपका नाम लिखा हुआ बाई के उपर नहीं लिखा हुआ हैं से कनाव के उपर नाम का नाम है बाई को ऊपर नंबर होता है जैसे बाई को यहीं नाट नमर होता है लेकिन वह शेयर्स के हैँड़र और चीज है शेयर्स rec champ 최िए उन है सब्सक्राइज और सिस एक और है ऊजए उचिप शेहर है इस तर्टिकेट क्या है राई इस शेशियों करती या यह इस बात का सबूस्त है कि यह बाहिजान ओनर- काधिन कर थो जाएगी तो यह सेरटियकेट दिखा के डुबलीकेट खेज निकल वा शकते हैं या जब कभी जगड़ा हो जाए ये कहें मेरे शेर्ट है ये कहें मेरे शेर्ट है हम कहेंगे शेर्ट सर्टिफिकेट दिखाओ जिस शेर्ट सर्टिफिकेट में जिसके नाम पे होंगे वही कानूनी मालिक माना जाए तो शेर्ट में शेर्ट सर्टिफिकेट में फरक समझ आ ग है हरता कि its Def 여 शयर भी है जैसे यह त्राइबल है एक सब्सक्क्राइबल है जैसे बाकी cat पर आपके घर है ना राइड अब रह सकते है ठीक है भी एक बेत्य वे बीच चढ़ा सकते हैं लाइबिल्टी भी है बिजली अधा करना है प्रॉपरटी टेक्स अधा करना है उसी तरह शेयर भी एक टे सांफ हुआ के साथ भी कुछा कुछ और लाइबिलिटी से कौण से राइट है एक है राय तूसल राइटू रिसेभ डिविनागर राइट न उकर टू अटेंड जनल बिडेंग वोटिंग और बोनस राइट्स इंटाइटल मेंट ए इस थे एप इनके अच्छा लाइबिल्टीटीज क्या है अंपेड़ अमाउंट ऑफ यह एफ हैं इस बात का मतलब समझा है यह आप दूसरी प्रॉपरटी के तरह इसको सेल भी ट्रांसर भी कर सकते हैं इसके राइस भी है लाइबिल्टीज भी है कैसे पता चलेगा लीगल और कौन है शे इसके पाद अगर कभी आप शेयर कैपिटल की अच्छा मुझे यह बताईए कि एक अधुराई शेयर कैपिटल एक शेयर कैपिटल दोनों में से कौन सी फिगर कौन सी इंफर्मेशन अधुराइबिल्टीज में से कंपनी की ट्रू नेट वर्थ को प्रिजेंट करती है इस इस वह पैसे है जो कमपनी के पास आ चुकी है इसलिए वह यह कहता है लौ बनाने वाला कि अगर कभी आप किसी अधुराइटिसमेंट में अपना अधुराईज शेयर कैपिटल का जिकर करें ना कि हमारा अधुराईज शेयर कैपिटल फाइव मिलियन शेयर ऑफ हंडर्ड तो साथ ही साथ एकवल प्रॉमिनेंट प्लेस पे आपने शेयर का बीजिकर करना है ताके लोगों को आपकी कंपनी की ट्रू जो वर्थ है नेट वर्थ है उसका पता सब सके हैं मैं कुछ बाद समझाए आपको चलिए अब हम चलते हैं अभी घर नहीं चलते हैं अब अभी अब्जेक्टिव टू में में एविडेंस बता हां हां शेयर सर्टिफिकेट शेयर सर्टिफिकेट फिजिकल फाम में भी हो सकता है लेक्ट्रॉनिकली भी हो सकता है लेक्ट्रॉनिकल अब अपने बैंक एकांट में पैसे जमा करवाते हैं डिपॉजिट मिलती है आपको यह पता है डिपॉजिट फिजिकल भी हो सकते है लेक्राणिक लिए फिजिकल तो जब ठपा लगा लेता है लेकिन अगर आप ओनलें काूंट ट्रांसफर करें ना तो बुर जीदा वह एलेक्ट्रोनिक रिखिट याद रखें लेक्ट्रोनिक लीवी एकुली वैलिड है जितना फ है तो आज क्या है मेरी कुण सी बात मननी आप टेस्ट भी देना आपने है तो देना आपका जो टेस्ट का स्लेवर साहे मों सुन लेजिए चैप्टर 4 आपका complete शामिल है और चैप्टर 5 का learning objective 1 सिर्फ ये शामिल है ठीक है ना यानि जो आज बढ़ा है चैप्टर 4 पुरा और learning objective 1 आज का आज घर जाके बढ़के आने आपने याद कर लेना है ठीक है जी चलिए आज का lecture यहां पे खतम करते हैं आपको कोई page distribute किया गया है नहीं किया गया वो कल कर लेंगा भी इनको जाने लें यह हो गया हुगा है यह गल्स वाली सेट हाँ बिल्कुल अच्छा इसके आप हमने अपना नंबर हमारा नंबर किया मेरा आपको एक नंबर लिख वाया जा रहा है आप अपने पास कर दो कर दो झाल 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 झाल